बिना चीनी गुड़ का आज बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सा लड्डू। हमारे हाथ में यहाँ पे है अलसी, जिसे फ्लैक्सीड भी बोलते हैं, जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत ही ज़्यादा। लोग ऐसे खाने में ना बहुत आनाकानी करते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर इस तरीके से लड्डू बना लें, बच्चे बड़े सभी बहुत आसानी से खा लेता है। ये लड्डू को कोई भी लोग खा सकते हैं, चाहे वो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं या कोई भी हो, वेट लॉस में भी लोग खा सकते हैं, तो नो टेंशन, एकदम आराम से खा सकते हैं ये। और खाने के बाद बहुत ही अच्छा, एकदम एनर्जेटिक सा फील होगा। तो चलिए फटाफट इसकी रेसिपी शेयर करते हैं। कुछ ज़्यादा ही मैं यहाँ पे बोल दी और बहुत कम चीज़ों से यहाँ पे बनाए हैं ये लड्डू। तो सबसे पहले यहाँ पे ये अलसी है, जो कि यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम है। सौ ग्राम का पैकेट था और पचास ग्राम पहले से बचा हुआ था, जो कि हम यूज किए थे, वो थोड़ा बचा हुआ था। तो यहाँ पे टोटल डेढ़ सौ ग्राम अलसी, जिसे एक अच्छे से कपड़े में पोंछ लिए हैं, कोई सी भी टॉवल वगैरह जो भी हो, अच्छे से थोड़ा पोंछ लेना है जो भी डस्ट है, ताकि वो कपड़े में अच्छे से चिपक जाए। यहाँ पे लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट है, जैसे काजू और आलमंड्स, इसके अलावा हम कुछ भी नहीं लिए हैं। यहाँ पे आप नट्स वगैरह भी डाल सकते हैं, किशमिश डाल सकते हैं, आपके ऊपर है यहाँ पे टोटली। मैं यहाँ पे सिर्फ दो तरह का ड्राई फ्रूट लिए हैं। और इसमें जो हम डालेंगे, जैसा कि हम बोले बिना चीनी गुड़ का बनाएंगे लड्डू, तो यहाँ पे हम ले रहे हैं ये 500 ग्राम की पैकेट है। ये खजूर है, सीड्स वाली है, आप चाहें तो यहाँ पे बिना सीड्स वाली भी ले सकते हैं। और ये 500 ग्राम पूरा नहीं है, इससे कुछ खाया हुआ भी है, थोड़ा ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ कुछ निकाला हुआ है। तो सबसे पहले तो क्या करते हैं, यहाँ पे जो इसका बीज है वो निकाल लेते हैं, बहुत आसानी से निकल जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे निकल गया है साड़ी का बीज। यहाँ पे आप चाहें तो बिना बीज वाली जो होती है खजूर वो भी ले सकते हैं, लेकिन हमारे पास सीड्स था इसलिए इसी को हम यूज कर रहे हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और हम दिखा रहे हैं ना, ये है तिल, तो इसमें हम थोड़ा सा तिल भी डालेंगे। अभी सर्दी का टाइम है तो तिल का तो ऐसे भी लड्डू लोग बनाकर खाते हैं, तो यहाँ पे हम दोनों चीज़ यहाँ पे यूज करेंगे। यहाँ पे तिल जो हम इसमें डालेंगे, डेढ़ सौ ग्राम मेरा फ्लैक्सीड है, तो इसमें हम पचास ग्राम सफ़ेद वाली तिल डालेंगे। तिल भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, तो इसलिए हम यहाँ पे तिल डाल रहे हैं। आप चाहें तो सिर्फ फ्लैक्स सीड्स का ही भी लड्डू बना सकते हैं, अगर तिल है तो तिल भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट है उसे कर लिए थोड़ा सा रोस्ट, घी डाल के, घी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डाल के अच्छे से इसे क्रंची कर लें। और जैसा कि यहाँ पे आप और भी ड्राई फ्रूट इंक्लूड कर सकते हैं, तो बस इसे रोस्ट करके निकाल लेते हैं। और सेम इसी कढ़ाई में यहाँ पे, इसलिए मैं बोल रही थी ना घी कम यूज करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं घी ज़्यादा नहीं है, बहुत एकदम कम मात्रा में है। तो इसी में डाल दिए जो है फ्लैक्सीड, इसे डाल के अच्छे से कम आंच पे भून लेंगे। थोड़ा सा ध्यान रखना है, जैसे ये भूनने लगेगा ना तो चटकना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे डाल रहे हैं अब तिल, सफ़ेद वाली तिल है, तो ये हम अंदाज से डाले हैं, पचास ग्राम के लगभग तिल डाल दिए हैं यहाँ पे।
तिल डाल के अच्छे से अब भून लेंगे और धीरे धीरे करके भूनना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उड़ेगा और इतना ज़्यादा चट चट चटकने की आवाज़ आएगी। थोड़ा सा ध्यान से भूनना है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ये उड़ेगा तो कहीं भी ये पड़ सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से इसे धीरे धीरे करके भून लेना है। मतलब पाँच से सात मिनट में बहुत अच्छे से ये भून जाएगा। तो बस यहाँ पे ये फाइनली अब भून गया है तो गैस को कर देते हैं बंद और इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। इसमें बहुत ज़्यादा घी डाल के नहीं भूनना है, बस वही जिसमें ड्राई फ्रूट रोस्ट किए हैं, जो थोड़ा सा घी बचा हुआ था उसी में ये अच्छे से भून लिए और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिए थे। तो यहाँ पे ये ठंडा हो गया है। अब इसे दरदरा सा, बहुत एकदम पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा सा मिक्सी में एक बार चला लेंगे। आप चाहे तो इसे खलबट्टे वगैरह है तो उसमें भी कूट सकते हैं, लेकिन अगर आपको इंस्टेंट जल्दी बनाना है, टाइम की कमी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे तरह इस तरीके से दरदरा एक बार मिक्सी में चला लें। तो बस यहाँ पे वो जो है दरदरा सा पेस्ट बना लिए और ड्राई फ्रूट का भी पाउडर बना लिए हैं। अब कढ़ाई में यहाँ पे डाल देंगे खजूर। इसे डाल के हल्का सा एकदम कम आंच पे धीरे धीरे करके थोड़ा सा जब ये सॉफ्ट होने लगे ना, मेल्ट जैसा होने लगे, तो यहाँ पे इस तरीके से चमचे से दबा दबा कर अच्छे से मिला लेना है। ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, थोड़ा सा ये पता चल जाएगा। जैसे ही थोड़ा सा ये अच्छे से एकदम मेल्ट जैसा लगने लगेगा तो यहाँ पे डाल देंगे जो हम फ्लैक्स सीड और तिल का इस तरीके से दरदरा सा बनाए हैं, वो डाल के अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे मिलाने में टाइम लगेगा क्योंकि यहाँ पे चीनी ना गुड़ कुछ नहीं है, तो इसी के साथ इसे मिलाना है, तो थोड़ा सा धीरे धीरे करके मिलाना पड़ेगा। और ये जो है काजू बादाम का जो हम पाउडर बनाए थे वो भी डाल दिए। बस यहाँ पे और कुछ भी नहीं डाले हैं, ये चार चीज़ों से बन रहा है लड्डू। और इसे डाल के बहुत अच्छे से आराम आराम से मिला रहे हैं। और यहाँ पे ना एक चीज़ मैं बता देती हूँ, जो हम खजूर का यूज किए हैं मतलब 500 ग्राम यूज किए हैं, और हमारा ये फ्लैक्स सीड कितना है, 150 ग्राम और 50 ग्राम तिल 200 ग्राम है, लेकिन हम यहाँ पे 500 ग्राम खजूर डाले हैं क्योंकि ना ना इसमें गुड़ जा रहा है ना चीनी, थोड़ा तो मीठापन चाहिए तभी जाके ये लड्डू बहुत अच्छा बनेगा। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि जब खजूर जो डालें सीधा उसका डबल मात्रा में डालें, तभी जाकर डबल से भी थोड़ा ज़्यादा चलेगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिए हैं। 3-4 मिनट गैस की फ्लेम ऑन रखे थे। जब अच्छे से मिल गया तो इसे गैस से नीचे उतार कर ठंडा होने के लिए रख दिए। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा गर्म ही रहे। उसके बाद यहाँ पे बड़े-बड़े साइज़ की लड्डू बना लिए फटाफट। साइज़ अपने अकॉर्डिंग बड़ा छोटा जो भी है कर सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पे टोटल लड्डू बनकर हो गया तैयार। ये लड्डू ना सुबह सुबह आप एक लड्डू एक गिलास दूध पी लीजिए, बहुत देर तक आप एकदम फ्रेश फील कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। सर्दियों के टाइम में तो खासकर लड्डू का तो अभी बहुत ही अलग-अलग चीज़ों की लोग लड्डू बनाते हैं ना। तो चलिए फिर आगे एक अच्छी सी जो है कुछ बनाऊंगी लड्डू वगैरह जो है, तो उसकी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करेंगे। ये रेसिपी कैसी लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, है ना।
और यहाँ पे देख सकते हैं इतनी सारी लड्डू बन गई। और ये लड्डू पता है हमारे बेटे को भी बहुत पसंद आया, हमारे बच्चे भी बहुत आराम से खा लिए, उन्हें पता भी नहीं चला कि ये किस चीज़ की है लड्डू। तो बच्चे भी बहुत आसानी से खा लेंगे और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो चलिए फिर आप लोग भी बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।